तो दोस्तों, अभी एक controversy चल रही है यूट्यूब के ऊपर, जो है vivek bindra और sandip maheshwari सर के बीच में। क्योंकि sandip maheshwari सर का कहना है कि हिंदुस्तान के अंदर जितनी भी MLM कंपनियां हैं उनमें से एक या दो ही हो सकती हैं जो जेन्युइन है, वरना सबकी सब फ्रॉड है और ये सिर्फ एक स्कैम कर रही हैं, आपके मनी रोटेशन का काम कर रही हैं, आपसे ही पैसा लेके आप में ही बांट रही हैं। और जब इनके पास में एक अच्छा पैसा पहुंचता है तो ये कंपनियां गायब हो जाती हैं और फिर कुछ समय बाद ये अपने नाम बदल के दूसरे नाम से आपके सामने आ जाती हैं, आपको ही दोबारा फिर से हायर करने के लिए अपनी कंपनी में। और वहीं पर vivek bindra सर का कहना है कि जो आप इतनी मेहनत करते हैं वो मेहनत ना करके आप network marketing या MLM या डायरेक्ट सेलिंग को ज्वाइन करके उसमें अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, बहुत ही शॉर्टकट तरीके से आप करोड़पति बन सकते हैं। तो अब इनमें कौन सही है कौन गलत है ये कहना हर किसी के लिए मुश्किल है, पर आपको कुछ ऐसे पॉइंट बता रहा हूँ जिससे आप खुद समझ पाएंगे कि आपको कौन सही लग रहा है और कौन गलत लग रहा है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भैया सिंह और स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल TECH VPSC पे। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि फ्यूचर में आपको ऐसी वीडियो मिल सके। दोस्तों, अगर बात करें sandip maheshwari सर की, तो ये एक ऐसे मोटिवेशनल स्पीकर हैं जो ना तो यूट्यूब से एक पैसा ले रहे हैं, ना ही कोई प्रमोशन वीडियो बना के उससे पैसा कमा रहे हैं। ये डायरेक्ट आपको मोटिवेशनल वीडियो देते हैं और आप वहाँ पर कोई भी बिना ऐड के कोई भी वीडियो उनका देख सकते हैं, जो कि वो एक भी पैसा यूट्यूब से नहीं ले रहे हैं। वहीं पर अगर अब बात करें vivek bindra सर की, तो ये एक खुद नेटवर्कर हैं, network marketing से ज्वाइन किए हुए हैं। उसके बाद में ये अपना कोर्स बेच रहे हैं, ये अपना एक कोर्स बेच रहे हैं और उस कोर्स में सिखाया भी आपको यही जा रहा है कि इस कोर्स को आप दूसरे लोगों में कैसे बेचें और उससे इनकम कैसे लें। मतलब उनका, उनका ही आप कोर्स खरीद के पहले उसको पढ़िए, उसके बाद उसी कोर्स को आप सेल करिए तीन तीन लोगों में। वो एक तरीके से network marketing का ही काम कर रहे हैं और उसी से वो अच्छी खासी इनकम कर रहे हैं। तो दोस्तों, आप ऐसे में किसकी सलाह मानेंगे? उस बंदे की, मान लीजिए कोई एक प्रोडक्ट आपको दिया जा रहा है और उसको आप कोई फ्री एडवाइस दे रहा है, बोलता भाई साहब ये जो प्रोडक्ट है ये गलत है, इसको नहीं यूज़ करना चाहिए, और उसी कंपनी का एक बंदा आके जो उसी कंपनी से पैसे ले रहा है बोल रहा नहीं ये प्रोडक्ट अच्छा है आप इसको ले लीजिए, तो आप किसकी बात मानेंगे? भाई साहब जो पैसे उस कंपनी से ले रहा है वो उस कंपनी की तरफ से आपको बोलेगा कि इस प्रोडक्ट को आप ले लीजिए, और जो बंदा आपको फ्री में बता रहा है एडवाइस दे करके, मतलब वो बंदा सही बोल रहा है, क्योंकि जो पैसे ले रहा है भाई वो तो कंपनी की तरफ से ही बोलेगा। अब vivek bindra सर तो उसी लाइन का भाई बिजनेस कर रहे हैं, तो अपने पेट पे तो लात कोई भी नहीं मारना चाहेगा। वो अपना एक पर्सनल नेटवर्क बढ़ा रहे हैं, अपने चैनल के थ्रू अपना कोर्स बेच के खुद इनकम कर रहे हैं और आपको वो ज्वाइन करा रहे हैं। मैं यहाँ पर फ्रॉड करना नहीं कहूँगा, क्योंकि फ्रॉड तो आप समझ गए कि क्या फ्रॉड है क्या नहीं है। लगभग सारा हिंदुस्तान समझ गया कि network marketing सिर्फ यहाँ पर एक फ्रॉड हो रहा है। अब कुछ नेटवर्कर जो हैं, उनके कुछ network marketing के मेंबर जो हैं, उनके लीडर हैं, अच्छी खासी पोस्ट पे हैं, उनका कहना है कि बिल गेट्स जो बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, ऑल ओवर वर्ल्ड उनका नाम सब जानते हैं, कि वो भी हमारे इस network marketing को ज्वाइन करते हैं। क्योंकि उनसे एक रिपोर्टर ने पूछा था कि अगर आपको दोबारा से शुरू करने का मौका मिले अपने बिजनेस को तो आप कैसे करेंगे, तो उन्होंने बोला था मैं network marketing के थ्रू अपना बिजनेस करना चाहूँगा। उसके दो रीज़न हैं, दो बहुत बड़े रीज़न हैं कि सबसे पहली बात है, जो अदर कंट्री में, जो बड़ी कंट्री में, जैसे बिल गेट्स की कंट्री में जो चल रही है नेटवर्क कंपनी, वो एक नंबर की जेन्युइन कंपनी है, एक या दो कंपनी है, और वो ऐसे बड़े बड़े झांसे नहीं किसी को देती हैं कि मैं आपको बी दूँगी या मैं आपको बहुत बड़े बड़े करोड़पति आपको ये सब ये सब नहीं वो कंपनियाँ बोलती हैं। उनका नॉर्मल फंडा होता है कि आप उसमें काम करेंगे, आपको इनकम होगी ठीक ठाक इनकम होगी, पर वो ऐसे आपको जाल में नहीं फंसाती। जैसे अपने यहाँ पर network marketing वाले आपके पीछे पड़ जाते हैं, जिस तरीके से स्टेशन के बाहर रिक्शे वाले आपके पीछे पड़ते हैं, उसी तरीके से अगर आप किसी एक सेमिनार को अटेंड कर लेंगे, जिस बंदे के थ्रू जा करके वो बंदा आपके पीछे पड़ जाएगा कि आप ज्वाइन करिए ही करिए इसको। तो वहाँ पर एक नंबर की सारी जेन्युइन कंपनियाँ हैं जो बाहर विदेशों में हैं। दूसरी बात, भाई बिल गेट्स ने कहा था ये बात, तो वो सर्फ सोडा तो नहीं बेचेगा ना। वो उस बंदे ने इस बेस पे बात कही थी कि मैं एक network marketing कंपनी अपनी खुद की बनाऊंगा और उसके थ्रू अपने जो प्रोडक्ट है उसको सेल करूंगा और फिर मैं ऐसे अपने बिजनेस को बड़ा करूंगा। ना कि उसने ये बोला था कि मैं जा कर के किसी का सर्फ सोडा बेचूंगा, तीन हज़ार पैंतीस सौ दे करके मैं ज्वाइन करूँगा। उसके बाद में ये बात करते हैं कि जो नरेंद्र मोदी सर हैं अपने प्रधानमंत्री, वो भी ये बोलते हैं कि network marketing company MLM वगैरह करके आप अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं। देखिए, अगर उन्होंने आपकी ऐसी वैसी कंपनियों को सपोर्ट किया होता तो आप जानते हैं कि कई सालों से ये सब चलता भी आ रहा है। एक से एक बड़ी कंपनियों को पकड़ा जा रहा है, उनको बंद किया जा रहा है और उनके जो भी लीडर वगैरह हैं इन सबको अंदर किया जा रहा है। अगर सरकार इसको सपोर्ट करती तो ये सब नहीं होता। यहाँ तक कि ये लोग इलीगल काम अभी तक करते थे। सबसे पहले इनके साथ में क्या हुआ कि ये लोग ज्वाइनिंग फ़ीस लेते थे, ज्वाइनिंग फ़ीस लेकर के आपको ज्वाइन कराते थे और पर उस चीज़ को गवर्नमेंट ने नज़र में रखा और इनकी ऐसी सारी कंपनियों को बंद करवा दिया जो ज्वाइनिंग फ़ीस के नाम से पैसा ले रही थी। उसके बाद उन्होंने तुरंत घुमा के उसको स्टार्ट कर दिया। घुमा के क्या स्टार्ट किया है कि अब ये आपको प्रोडक्ट सेल करते हैं, आपको ज्वाइन करना है, ज्वाइनिंग का फ़ीस नहीं लेंगे आपसे, बोल देंगे, ठीक है, लेकिन वहीं पर आपको जो हज़ार रुपये का मार्केट में प्रोडक्ट मिल रहा है उसका तीन हज़ार रुपये में आपको बेचेंगे, बोलेंगे इसको खरीदिए। ये यहाँ जब आप इसको खरीदेंगे तो आपकी आईडी जो है वो एक्टिव हो जाएगी, आप हमारे मेंबर बन जाएंगे। मतलब हज़ार रुपये का आइटम दो हज़ार रुपये बेच के इधर से ना करके उधर से उंगली करना, बात तो वही है फिर भी, लेकिन एक प्रोडक्ट के लिए पैसा बढ़ा सकते हैं, बेच सकते हैं, तो ये लीगल में आ जाता है। ऐसे इनकी फिर ये कंपनी चलने लगी है। इसके बाद में एक और ये दावा करते हैं जो network marketing की कंपनी वाले लोग होते हैं कि अगर आप इनकेस कभी मर भी जाते हैं फ्यूचर में तो ये पैसा आपके घर वालों को मिलता रहेगा। भाई साहब कैसे मिलता रहेगा? हमारा एक दोस्त था, उसने ज्वाइन किया था, एक महीने तक वो कोई बंदा लेकर के नहीं गया उनके सेमिनार में, तो उसको हटा के साइड से कर दिया, बोलता तुम्हारी आईडी जो है वो डीएक्टिवेट में चली गई है, आप किसी बंदे को नहीं जोड़ रहे हैं ना किसी को लेकर के आ रहे हैं। तो ये दिमाग से बिल्कुल निकाल दीजिए आप लोग कि network marketing को जो आप ज्वाइन करके अमीर बन जाएंगे और फ्यूचर में आपका पैसा बिना कुछ किए आता रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। कुछ दिन आपके ऊपर अमीरी का भूत रहेगा, आप कोट पैंट पहन के घूमेंगे, उसके बाद नॉर्मल पोजीशन में ही आपको आना है। बस फ़र्क इतना रहेगा कि उसके बाद में आपकी चारों तरफ हंसी उड़ाई जाएगी, आपके यार दोस्त आपका मजाक बनाएंगे और हो सकता है आप घर से निकलना भी बंद कर जाए कुछ दिनों के लिए, इतना आपको शर्म लगेगा। तो दोस्तों यही था आज के वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।